Hello and welcome to TV का PATAKA. Well दोस्तों, तुनिशा की मां ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपना पहला ऑफिशियल स्टेटमेंट Sheezan khan और उसके पूरे परिवार वालों के खिलाफ दिया। लेकिन दोस्तों, एक तरफ जहां उन्होंने Sheezan के घर वालों पर आरोप लगाए, तो वहीं सबसे बड़े और गंभीर आरोप Falaq naaz के ऊपर हैं। यानी कि इंडस्ट्री की जानी मानी एक्ट्रेस Falaq naaz के ऊपर सीधा सीधा वार किया है तुनिशा की मां ने। तुनिशा की मां का ये कहना है कि Falaq naaz मेरी बेटी के साथ बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व थी। उन्होंने मेरी बेटी को पूरे तरीके से अपने घर की बहू ही मान लिया था। उससे ना सिर्फ खर्चे करवाते थे, बल्कि मेरी बेटी को उन्होंने मेरे खिलाफ कर दिया था। पूरे तरीके से उसे मुस्लिम और दूसरे धर्म की बनाने की उन्होंने कोशिशें शुरू कर दी थी। tunisha sharma को हिजाब पहनाना शुरू करवा दिया था Sheezan khan के परिवार वालों ने। साथ ही साथ उसे बिना बताए, यानी कि तुनिशा की मां को बिना बताए तुनिशा को दरगाह ले जाती थी Falaq naaz। एक बार नहीं, दो बार नहीं, कई बार ले जा चुकी हैं Falaq naaz अपने साथ उन्हें दरगाह। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि मुझसे बात नहीं करते थे, मुझे बिना बताए मेरी बेटी के साथ कुछ भी किया करते थे। जी हाँ, तुनिशा की मां ने बोला कि Falaq naaz उसे टैटू आर्टिस्ट के पास ले गई और उसके हाथ में टैटू बनवाया, और वो भी लव अबव एवरीथिंग ऐसा, यानी कि प्यार के ऊपर कुछ भी नहीं। और आपको बता दें, तुनिशा की मां ने इस बात को साफ किया है कि उन्हें टैटू बिल्कुल पसंद नहीं था और उन्होंने अपनी बेटी को सख्त तौर पर कहा था कि तुम कभी ज़िंदगी में टैटू नहीं बनवाओगी। यानी कि उन्होंने उनकी बेटी पर पूरे तरीके से हक जमाना शुरू कर दिया था। ये बात भी साफ हुई है कि Falaq naaz और उनकी मां अक्सर कॉल पर Sheezan khan की एक्स गर्लफ्रेंड की बातें किया करते थे। तुनिशा इस बात से परेशान थी और उन्होंने इस बात के बारे में अपनी मां को भी बताया था कि वो ये बातें सुनकर परेशान हो जाती हैं और वो इस तरह की बातें नहीं सुनना चाहती। तब तुनिशा की मां ने Falaq naaz के परिवार वालों से बात भी की थी। लेकिन दोस्तों, जिस तरह से Falaq naaz पूरे तरीके से तुनिशा को अपना मानती थी और भाई के धोखा देने पर अचानक से सारे रिश्ते तोड़ दिए, मीडिया के आगे आने से falaq ने साफ इनकार कर दिया। यही वजह है कि अब पुलिस की जो निगरानी है वो Falaq naaz पर बन चुकी है। यहाँ तक रिक्वेस्ट की है पुलिस वालों से तुनिशा की मां ने कि Falaq naaz को भी arrest किया जाए, उसके पूरे परिवार को आरोपी बताया है। आप क्या कहेंगे, हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।